हेलो दोस्तों, अगर आप भी अपने android डिवाइस को एप्पल के iphone जैसा लुक देना चाहते हो तो इस वीडियो को कंप्लीट देखते रहिएगा। आपको यहाँ पे वो सारी सेटिंग बताऊंगा जिससे दोस्तों आप अपने android डिवाइस को एप्पल के iphone जैसा लुक पूरा दे पाओगे। तो यहाँ पे दोस्तों जैसा कि आप मेरे होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, मेरे मोबाइल की स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, तो यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल एप्पल जैसे आइकन्स है, सारी सेटिंग है, सारे फीचर्स को मैंने सेट किया हुआ है। ये सारा कुछ आप भी कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हो सबसे फर्स्ट में आपको एक विजिट मिलती है जो कि आपकी लोकेशन की है और आपका यहाँ पे जो मौसम है वो यहाँ पे बताता है, ठीक है। सेकंड में आपको दोस्तों मिल जाता है फेवरेट कॉन्टैक्ट, जो भी आप सेट करोगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिल जाता है सजेस्टेड एप्लीकेशन, जो कि आप ज़्यादा यूज करते होगे वो सारे एप्लीकेशन आपको यहाँ पे शो होंगे, ठीक है। अगर दोस्तों इस तरीके से आप स्लाइड करते हो तो ये आपकी होम स्क्रीन सेट हो जाएगी। जैसा कि आप देख पा रहे होगे काफ़ी अच्छा और कूल इंप्रेशन है, कूल लुक दे रहा है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अगर इस साइड में स्लाइड करते हो तो यहाँ पे दोस्तों आपके सारे के सारे एप्लीकेशन स्क्रीन पे शो हो जाएंगे, बिल्कुल iphone जैसे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों और ज़्यादा स्लाइड करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपकी जो ऐप लाइब्रेरी है पूरी यहाँ पे सेट हो जाएगी, सारी की सारी शो होगी। जैसा कि जिस टाइप के आपके एप्लीकेशन है तो वो सारे के सारे यहाँ पे आपके शो होंगे, ठीक है। अगर दोस्तों वहीं लॉक स्क्रीन की बात करें तो वो भी काफ़ी कमाल की है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ लॉक स्क्रीन इसकी किस तरीके से काम करती है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे हो जिसकी जो लॉक स्क्रीन है वो भी काफ़ी कमाल की है, बिल्कुल iphone जैसी है। तो इसको अगर हम अनलॉक करते हैं तो बिल्कुल आइकन के जो एनिमेशन है वो भी काफ़ी कमाल के लग रहे हैं। अगर दोस्तों यहाँ पे इसकी नोटिफिकेशन पैनल की बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पे इस तरीके से स्लाइड करेंगे तो आपकी जो नोटिफिकेशन पैनल है कुछ इस तरीके का दिखेगा, जो कि एप्पल के iphone जैसा है। तो पूरा का पूरा आप अपने android डिवाइस को एप्पल के iphone जैसा बना सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन में कर पाओगे। दोस्तों वीडियो आपको बहुत ध्यान से देखना है ताकि आप बिना किसी प्रॉब्लम के आप भी अपने android डिवाइस को एप्पल जैसे iphone जैसा लुक दे सको। तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता दूं क्या करना होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस करना ताकि फ्यूचर में भी आपको अच्छी सी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो एप्पल के iphone जैसा लुक देने के लिए दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। तो इसके लिए दोस्तों मैं सिंपली प्ले स्टोर ओपन करता हूँ। तो प्ले स्टोर ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सर्च करना है iphone लॉन्चर, ठीक है, लॉन्चर iOS 15, ठीक है, इसको सर्च करना है। इसके बाद दोस्तों सिंपली इसको ओपन करना है। तो मैंने चूँकि ये पहले से डाउनलोड किया हुआ है तो सिंपली मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, वो सिंपली आपको सारी की सारी परमिशन ग्रांटेड कर देना है, आई मीन अलाउ कर देनी है, ठीक है। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लॉक स्क्रीन वाला एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। उसके बाद दोस्तों कंट्रोल सेंटर वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक ये सारे एप्लीकेशन आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको कस्टमाइज़ करनी पड़ेंगी तभी आपका जो फ़ोन का लुक है बिल्कुल iphone जैसा होगा। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ किस तरीके से करना है, ठीक है। तो जैसे कि आप यहाँ पे जो ये चीज़ें देख रहे हो तो ये आपके फ़ोन में नहीं आएंगी। ये कैसे आएंगी वो मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए दोस्तों आप स्क्रीन पे लॉन्ग प्रेस करेंगे, प्लस वाले आइकन पे जाएंगे। प्लस वाले आइकन पे जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी जो तीन विजिट है यहाँ पे शो हो जाएंगी, ठीक है। तो जैसा कि ये जो विजिट है होल्ड करके रखते हैं तो ये इस तरीके से आ जाएगी। तो और इसी तरीके से दोस्तों आप अपने android डिवाइस को एप्पल जैसा iphone जैसा लुक दे सकते हो। आई होप ये जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर दोस्तों आपके मन में कोई भी कन्फ्यूजन या फिर डाउट रहता है या फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो comment करके पूछ सकते हो, मैं आपके comment का रिप्लाई जरूर करूँगा। तो मैं मिलता है किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।